तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कर रहे हैं कि अगर कहता है ये tunnel is diameter of the earth, मतलब ये अर्थ के अलोंग जो डायमीटर है यहाँ से लेके यहाँ तक हमने एक tunnel क्रिएट कर दिया। This is the basically एक हमने tunnel क्रिएट कर दिया और इस tunnel में हमने एक पार्टिकल डाल दिया यार, समझ रहे हो? इस tunnel में हमने एक पार्टिकल डाल दिया और ये पार्टिकल है, बॉल है इस tunnel में। तो ये जो tunnel है इस पार्टिकल पे अर्थ कितना force लगाएगी, ठीक है, और किधर को लगाएगी, बस यही पूछा जा रहा है। हालांकि इसका कंप्लीट में बहुत सारे वीडियो अगर मेरा आप देखोगे, सर्च कर लेना, तो मैं कंप्लीट एनालिसिस किया हूँ। तो ये जो अर्थ है ऐसे ऐसे यहाँ पे सेंटर से ये जो है बेसिकली जो पार्टिकल है वो सेंटर से कुछ एक्स डिस्टेंस पे है ये वाला। तो यहाँ पे जो सेंटर से एक्स, ये जो सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे है, तो ये जो बची हुई अर्थ, ये जो अर्थ का पार्ट है, ये वाला कभी कोई फोर्स ही नहीं लगाता इस पार्टिकल पे, ठीक है। मतलब ऐसे बिहेव करेगा जैसे कि यहाँ पे ये जो सॉलिड, जो अंदर वाला सॉलिड स्फीयर है, जिसको मैं दूसरे कलर से बना रहा हूँ, अंदर वाला जो सॉलिड स्फीयर है, ये वाला जो सॉलिड स्फीयर है वही इस पे फोर्स लगाएगा। मतलब इसको अगर 2D view देखोगे तो यहाँ पर देखो ये अर्थ है, ये अपनी अर्थ है। अब ये अर्थ है तो यहाँ पे अंदर में अगर तुम देखोगे, यहाँ पे अंदर में ये जो अर्थ है, तो अगर पार्टिकल को रखे हो, थोड़ा सा इसको मैं और अच्छे से बनाता हूँ, यहाँ पे पार्टिकल को रखे हो तो <clears throat> ये जो पार्टिकल है यहाँ पर ये जो पार्टिकल है यहाँ से x distance पे, अर्थ के सेंटर से x distance पर है, तो ये जो अर्थ का पार्ट है, ये जो पार्ट है, इसकी वजह से जो फोर्स है वो बेसिकली इस पे क्या लगेगा बोलो, इसकी वजह से जो फोर्स है वो जीरो लगेगा, ठीक है ना, होता ही नहीं है। तो कुल मिला के ये जो प्रॉब्लम है बहुत साफ हो गया और सिमिलर हो गया कि एक पार्टिकल, हाँ एक पार्टिकल ऐसे रखा हुआ है उसके सरफेस पे, तो ये पार्ट ऐसे आ जाएगा प्रॉब्लम। तो ये प्रॉब्लम बहुत सिंपल हो जाएगा और ऐसे बिहेव करेगा कि यहाँ पर एक स्फीयर, सॉलिड स्फीयर के टॉप पर कोई पॉइंट मास रखा हुआ है, इस पे कितना फोर्स लगेगा जो यहाँ से x distance पर है। अब यहाँ पर इसको वही कर सकता है कि मैं आपको सिखाया क्या हूँ भाई, मैं आपको ये सिखाया हूँ किसी भी पॉइंट पे फोर्स निकालने की जो वैल्यू है मास मल्टीप्लाइड बाई उस पॉइंट का फील्ड।
तो अगर ये वाला लॉजिक लगा दोगे तो आराम से हो जाएगा। तो सॉलिड स्फीयर का फील्ड किसको किसको पता है भाई जी, याद नहीं रहता बच्चों को। तो ये कैपिटल आर डिस्टेंस है सॉलिड स्फीयर का, और are x distance में जो फील्ड की वैल्यू होती है बस उससे रख दो। तो मास एम या फील्ड की वैल्यू होती है capital G M capital M mass of the solid sphere, और ये mass of solid sphere multiplied by distance x और डिवाइडेड बाई कैपिटल आर की पावर क्यू। तो अगर ये बात आप जानते हो, ये क्या है, field due to E is the field due to solid sphere. तो सॉलिड स्फीयर का जो फील्ड है वो इतना है, तो जो force है वो बहुत आसानी से आ गया, capital G capital M x over R की पावर क्यू। तो I hope कि आपको बहुत मज़ा आया होगा और आसान तरीके से सॉल्व हम लोग कर दिए इसको। Thanks for watching this video.